प्रिय देश्वासियों, जीवन के हर ख्षेत्र में नयापन, आधुनिक्ता, अनिवारिय होती हैं, वरना वोही कभी-कभी हमारे लिए बोज बन जाती हैं, भारत के क्रशी जगत में आधुनिक्ता ये समय की मांग है, बहुत देर हो चुकी हैं, हम बहुत समय गवा चुके है एग्रिकल्चर सेक्टर में रोजगार के नए एफसर पैदा करने के लिए, किसानों की आई बढ़ाने के लिए, परामपरागत क्रशी के साथ ही नए विकल्पों को, नए नए इनोवेशन्स को अपनाना भी उतना ही जरूरी हैं, वाइट रिवलूशन के दवरान देश ने इससे अनुभव किया है, अब बी फार्मिंग भी ऐसा ही एक विकल्प बन करके उभर रहा है, बी फार्मिंग देश में शहद क्रांती या स्विट रिवलूशन का आधार बना रही है, बड़ी संख्या में किसान इससे जूड रहे हैं, इनोवेशन कर रहे हैं, जैसे कि पस पड़ों की इतनी उचाई, भवगलिक दिक्कत हैं, लेकिन यहां के लोगों ने हनी बी फार्मिंग का काम शुरू किया, और आज इस जगह पर बने शहद की, मधु की अच्छी माग हो रही है, इससे किसानों की आमदनी भी बढ़ रही है, पच्चिम मंगाल के ही सुन्दर बन इलाकों का प्राकृतिक और्गेनिक हनी तो देश दुनिया में पसंद किया जाता है, ऐसा ही एक व्यक्तिकत अनुखव, मुझे गुजरात का भी है, गुजरात के बनास काठा में बस 2016 में एक आयोजन हुआ था, उस कारिकम में मैंने लोगों से कहा, यहां इतनी होना हैं, क्यों ने बनास काठा और हमारे यहां के किसान स्वीट रिवालुशन का नए अध्याय लिखे, आपको जानकर खुशी होगी, इतने कम समय में बनास काठा शहद उत्पादन का प्रमुक केंदर बन गया है, आज बनास काठा के किसान हनी से लाखों रुपिय सालान कमा रहे हैं, ऐसा ही ये गुदारन हर्याना के यमुना नगर का भी है, यमुना नगर में किसान भी फार्मिंग करके सानाना कई सौट टन शहत पैदा कर रहे हैं, अपनियाय बढ़ा रहे हैं, किसानों की इस महनत का प्रणाव है, कि देश में शहत का उत्पादन लगातार बढ़ रहा है, और सानाना करीब सवा लाग टन पहुचा है, इसमें से बड़ी मात्रा में शहत विदेशों में निर्याद भी हो रहा है, साथियों हनी बी फार्मिंग में केवर सहत से ही आय नहीं होती, बलकि बी वैक्स भी आय का एक बहुत बड़ा माध्यम है, फार्मा इ बी वैक्स की डिमांड है, हमारा देश फिलहार बी वैक्स का आयात करता है, लेकिन हमारे किसान अब ये स्थिती तेजी से बदल रहे हैं, यानि एक तरह से आत्मा निर्भर भारत भ्यान में मदद कर रहे हैं, आज तो पूरी दुनिया आउर्वेट और नेचरल हेल्थ प् रही है, मैं चाहता हूँ देश के जादा से जादा किसान अपनी खेती के साथ साथ भी फार्मिंग से भी जुड़ें, ये किसानों की आई भी बढ़ाएगा और उनके जीवन में मिठाद भी घोलेगा